आपके इस प्यार के लिए हम सब आपके बहुत आभारी हैं, लेकिन अब ये उच्छा अभी कई माहिनों तक चला रहा है जिन अन्य स्थानों पर नए मेडिकल कॉलेज बने हैं, वहां उपस्तित, यूपी सरकार के मंत्रीगण, कारकम मैं मौजूद सभी साउसत, विधायक, अन्य जन प्रतिनीदी और मेरे प्यारे भाई और बेनों आज का दिन पुर्वान चल के लिए पूरे उत्तरप्रदेश के लिए आरोग्य की डबल डोज लेकर आया है, आपके लिए एक उपहार लेकर आया है, यहां सिद्धार्थ नगर में यूपी के नव मेडिकल कॉलेज का लोकारपन हो रहा है, इसके बाद पुर्वान चल से ही पूरे देश के लिए बहुत जरूरी ऐसा मेडिकल इंफ्रासेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना शुरू होने जा रही है, और उस बड़े काम के लिए मैं यहां से आपका आशिरवार लेने के बाद, इस पवित्र धर्ति के आशिरवार लेने के बाद, आप से समवात करने के बाद, काशी जाऊंगा, और काशी मैं उस कारकम को लॉंच करूंगा, साथियों, आज केंद्र में जो सरकार है, यहां यूपी में जो सरकार है, वो अनेकों कर्म योगियों की दसकों की तपस्या का फल है, सिद्धार्थ नगर ने भी स्वर्गिय माधव प्रसाथ त्रिपाडी जी के रूप में एक ऐसा समर्पित जनप्रतिनिती देश को दिया, जिनका अथा परिश्रम आज राष्ट्र के काम आ रहा है, माधव बाबु ने राजनीती में कर्म योगियों की स्थापना के लिए पूरा जीवन खपा दिया, यूपी भाजपा के पहले अध्रक्ष के रुप में, केंद्र में मंत्री के रुप में, उन्होंने विशेस रुप से पुरवान चल के विकास की चिंता की, इसलिए सिद्धार्थ नगर के नए मेडिकल कॉलेज का नाम माधव बाबु के नाम पर रखना, उनके प्रती सेवा भाव के प्रती सच्ची कार्यांजली है, और इसके लिए मैं योगी जी को और उनकी पूरी सरकार को बधाई देता हूँ, माधव बाबु का नाम यहां से पढ़कर निकलने वाले यूवाट डॉक्टरों को जन सेवा की निरंतर प्रेर्णा भी देगा, भाई और बहनों, यूपी और पुर्वान्चल में आस्था, अध्यात्म और सामाजिक जीवन से जुड़ी बहात विस्तरत विरासत है, इस विरासत को स्वस्थ, सक्षम और सम्रद उत्तर प्रदेश के भविश के साथ भी जोड़ा जा रहा है, आज जिन्नव जिलों में मेडिकल कॉलेज का लोकारपन किया गया है, उनमें ये दिखता भी है, सिदार्थ नगर में माधो प्रसात त्रिपाथी मेडिकल कॉलेज, देवरिया में महर्शी देवरहा बाबा मेडिकल कॉलेज, गाजीपूर में महर्शी विश्वा मित्र मेडिकल कॉलेज, मिर्जापूर में माविंद्य वासिनी मेडिकल कॉलेज प्रताप घड में डॉक्टर सोनेलाल पटेल मेडिकल कॉलेज एटा में दिरांगना अवंतिबाई लोधी मेडिकल कॉलेज फतेपूर में महान योद्दा अमर्शहीद जोधासी और ठाकुर दरियासीव के नाम पर मेडिकल कॉलेज जौनपूर में उमानाच्सी मेडिकल कॉलेज और हर्दोई ऐसे कितने नव मेडिकल कॉलेज ये सभी medical college अब पुरवान चलके कोटी कोटी जनों की सेवा करने के लिए तयार है इन नव नए medical college के निर्माण से करीब डाई हजार नए बेड़्स तयार हुए है पांच हजार चे अधिक डॉक्टर और पैरा medical के लिए रोजगार के नए आउसर बने है इसके साथ ही हर वर्ष सेंकडो युवाओं के लिए medical की पढ़ाई का नया रास्ता खुला है साथियों जिस पुर्वाणचल को पहले की सरकारों ने बिमारियों से जूजने के लिए छोड़ दिया था वही अब पुर्वी भारत का medical hub बनेगा अब देश को बिमारियों से बचाने वाले अनेग डॉक्टर ये धरती देश को डॉक्टर देने वाली है जिस पुर्वाणचल की छबी पिछली सरकारों ने खराब कर दी थी जिस पुर्वाणचल को दिमागी बुखार से हुई दुखद मौतों की वजह से बदनाम कर दिया गया था वही पुर्वाणचल, वही उत्तरपदेश, पुर्वी भारत को सहत का नया उजाला देने वाला है साथियों, यूपी के भाई भेंग भूल नहीं सकते कि कैसे योगी जी ने साउसद वे, यूपी की बदहाल मेडिकल व्यवस्ता की व्यथा सुनाई थी यूगी जी तब मुख्यमंत्री नहीं थे, वे एक साउसद थे और बहुत छोटी आईू की वो साउसद बने थे और अब आज, यूपी के लोग ये भी देख रहे हैं, कि जब योगी जी को जनता जनारदन ने सेवा का मोका दिया, तो कैसे उन्होंने दिमागी बुखार को बढ़ने से रोक दिया? इस अख्षेत्र के हजारों बच्चों का जीवन बचा लिया, सरकार जब संवेदन सीर हो, गरीब का दर्द, गरीब का दर्द समझे लेक लिए मन में करुणा का भाव हो, तो इसी तरह का काम होता है, भाईयों और बहनों, हमारे देश में आजादी के पहले और उसके बाद भी मुल्भुत चिकित्सा और स्वास्त सुविधाओं को कभी प्रात्फिक्ता नहीं दी गई, अच्छा इलाज चाहिए, तो बड़े शहर जाना होगा, अच्छे डॉक्टर से इलाज कराना है, तो बड़े शहर जाना होगा, रात भी रात किसी की तबियत खराब हो गई, तो गाड़ी का इंतजाम करो और लेकर भागो शहर की तरफ, हमारे गाव दिहां की यही सचाई रही है, गावों के कश्बों में, जिला मुख्यालई तक में, बहतर स्वात्रसों विधाय, मुश्किल से ही मिलते थी, इस कस्प को मैंने भी भोगा है, मैसूस किया, देश के गरी, दली, शोशित, बंचीत, देश के किसान, गावों के लोग, छोटे-छोटे बच्चों को सीने से लगाये, इदर-उदर दौट रही माता हैं, हमारे बुजूर्ख, जब स्वास्त की बुनियादी सुविधाओं के लिए सरकार के तरफ देखते थे, उन्हेंने निराशा ही हाथ लगती थी, इसी निराशा को, मेरे गरीब भाई-बेनों ने अपनी नीती मान लिया था, जब 2014 में, आपने मुझे देश की सेवा का आउसर दिया, तब पहले की स्थिटी को बदलने के लिए, हमारी सरकार ने, दिन रात एक कर दिये, जन मानस के कस्ट को समझते हुए, सामान ने मानवी की पीड़ा को समझते हुए, उसके दुख दर्द को साज़ा करने में, हम भागिदार बले हैं, हमने देश के स्वास्त सुविधाओं को सुधारने के लिए, आदूनिता लाने के लिए, एक महा यग्य शुरू किया, अने लेकिन मुझे इस बात का हमेशा अपसोस रहेगा, कि यहाँ पहले जो सरकार थी, उसने हमारा साथ नहीं दिया, विकास के कारियों में वो राजनिती को ले आई, केंदर की योजनाओं को यहाँ यूपी में आगे नहीं बढ़ने जिया गया, साथियों, यहाँ अलग अलग आयू वर्क के बहन भाई बैटे हैं, क्या कभी किसी को याद पढ़ता है, और याद पढ़ता है तो मुझे बता ना, क्या किसी को याद पढ़ता है, कि उत्तर प्रदेश के इतियाद में कभी एक साथ, एक साथ इतने मेडिकल कॉलेज का लोकारपन हुआ हो, हुआ है कभी, नहीं हुआ है न पहले ऐसा क्यों नहीं होता था और अब ऐसा क्यों रोहो रहा है इसका एक ही कारण है राजनीतिक इच्छा शक्ती और राजनीतिक प्राथ्मिक्ता जो पहले थे उनकी प्राथ्मिक्ता अपने लिए कमाना और अपने परिवार की तीजोरी भरना था हमारी प्राथ्मिक्ता गरीब का पैसा बचाना गरीब के परिवार को मुलभूत सुविधाए देना साथियों बिमारी अमीर गरीब कुछ नहीं देखती है उसके लिए तो सब बराबर होते हैं और इसलिए इन सुविधाओं का जितना लब गरीब को होता है उत्ना ही लब मद्द्यम्बर के परिवारों को भी होता है साथियों साथ साल पहले जो दिल्ली में सरकार थी और चार साल पहले जो यहाँ यूपी में सरकार थी वो पुरवांचल में क्या करते थे जो पहले सरकार में थे वो बोर्ड के लिए नहीं डिस्पैंसरी की कहीं छोटे-छोटे हस्पताल की गोशना करके बैठ जाते थे लोग भी उमीद लगाये रहते थे लेकिन सालों साल तक या तो बिल्लिंग ही नहीं बनती थी बिल्लिंग होटली थी तो मशीन नहीं होती थी दोनों हो गई तो डॉक्टर और दूसरा स्टाप नहीं होता था उपर से गरीबों के हजारों करोड रुपिये लूटने वाली ब्रस्टाचार की साइकिल ये ब्रस्टाचार की साइकिल 2400 घंटे अलग से चलती रहती थी दवाई में ब्रस्टाचार, एम्बिलंस में ब्रस्टाचार, नियुक्ती में ब्रस्टाचार, ट्रांसपर प्रोस्टिंग में ब्रस्टाचार, इस पूरे खेल में यूपि में कुछ परिवार बादियों का तो खूब बला हुआ ब्रक्ष्टाचार की साइकल तो खूब चली लेकिन उसमें पुरवान्चल और यूपी का सामान ने परिवार पिस्ता चला गया सही ही कहा जाता है जाके पावन फटी बिवाई जाके पावन फटी बिवाई वो क्या जाने पीर पर आई साथियों बीते वर्षों में डबल इंजिन की सरकार ने हर गरीब हर गरीब तक बहतर स्वात तस्विदाएं पहुचाने के लिए बहुत इमानदारी से प्रयास किया है निरंतर काम किया है हमने देश में नई स्वास्त नीती लागू की ताकि गरीब को सस्ता इलाज मिले और उसे बिमारियों से भी बचाया जा सके यहां यूपी में भी नब्बे लाख मरीजों को आईश्मान भारत के तहर मुप्त इलाज मिला है इन गरीबों के आईश्मान भारत की बज़र से करीब करीब एक हजार करोड रुपिये इलाज में खर्च होने से बचे हैं आज हजारों जन अवशदी केंद्रों से बहुत सस्ती दमाये मिल रही है कैंसर का इलाज, डायालिसीज और हाट की सरजरी तक बहुत सस्ती हुई है सौचाले जैसी सुविदाओं से अनेक बिमारियों में कमी आई है यही नहीं, देश भर में बहतर अस्पताल कैसे बने और उन अस्पतालों में बहतर डॉक्टर और दूसरे मेडिकल स्टाफ कैसे उपलब्द हो इसके लिए बहुत बड़े और लंबे विजन के साथ काम किया जा रहा है अब अस्पतालों का, मेडिकल कॉलेजों का, भूमी पुजन भी होता है और उनका तैस समय पर लोकारपन भी होता है योगी ची की सरकार से पहले जो सरकार थी उसने अपने कार्यमकाल में यूपी में सिरफ छे मेडिकल कॉलेज बनवाए थे योगी जी के कारकाल में सोला मेडिकल शुरू हो चुके हैं और तीस नए मेडिकल कॉलेजों पर तेजी से काम चल रहा है राय बरेली और गोरकपुर में बन रहे एम्स तो यूपी के लिए एक प्रकार से बोनस है भाई और बहनों मेडिकल कॉलेज सिर्फ बहतर इलाज नहीं देते बलकि नए डॉक्टर नए पेरा मेडिस का भी निर्मान करते जब मेडिकल कॉलेज बनता है तो वहाँ पर विशेश प्रकार के लेबोरेटरी ट्रेनिंग सेंटर नर्सिंग यूनिट, मेडिकल यूनिट और रोजगार के अनेक नाये साधन बनते हैं दुर्भागे से पहले के दसकों में देश में डॉक्टरों की कमी को पुरा करने के लिए राष्ट व्यापी रणनिती पर कामी नहीं हुआ अनेक दसक पहले मेडिकल कॉलेज और मेडिकल सिख्षा की देखर के लिए जो नियम काईदे बनाए गए थे जो संस्थाएं बनाई गई वो पुराने तौर तरीकों से ही चल रही थी ये नए मेडिकल कॉलेज के निर्माण में बाधग भी बन रही थी बीते साथ सालों में एक के बाद एक हर ऐसी पुरानी ववस्ता को बढ़ला जा रहा है जो मेडिकल सिख्षा की रहा में रुकावट बन रहा है इसका परणाम मेडिकल सीटों की संख्य में भी नजर आता है 2014 से पहले हमारे देश में मेडिकल की सीटें नब्बे हजार से भी कम थी बीते साथ वर्सों में देश में मेडिकल की साथ हजार नई सीटें जोड़ी गई है यहां उत्तर प्रदेश में भी 2017 तक सरकारी मेडिकल कॉलेजों में मेडिकल की सरब उननी सो सीटे थी जबकि डबल इंजिन की सरकार में पिछले चार साल में ही उननी सो नई सीटों से ज़्यादा मेडिकल सीटों की बड़ोत्री की गई है साथ ह्यों मेडिकल कॉलेजों की संख्या बढ़ने का मेडिकल सीटों की संख्या बढ़ने का एक महत्व पूर्ण पहलू ये भी है कि यहां के ज़ादा से ज़ादा युवाद डॉक्टर बनेंगे गरीम मा के बेटे और बेटी को भी अब डॉक्टर बनने में और आसानी होगी सरकार के निरंतर प्रयास का परणाम है कि आज हादी के बार सत्तर वर्सों में जितने डॉक्टर पढ़ने कर निकले उससे जादा डॉक्टर हम अगले दस बारा वर्सों में तयार कर पाएंगे साथियों युवाओं को देश भर में अलग-अलग एंट्रेंट स्थेस की टेंशन से मुक्ति दिलाने के लिए वन नेशन वन एक्जाम को लागू किया गया है इसे खर्च की भी बचत हुई है और परेशानी भी कम हुई है मेडिकल सिक्षा गरीब और मिलल कास की पहुँच में हो इसके लिए प्राइवेट कॉलेज की भीच को नियंतरित रखने के लिए कानूनी प्रावधान भी किये गए है स्थानिय भाषा में मेडिकल की पढ़ाई ना होने से भी बहुत दिक्कते आती थी अब हिंदी सहीत अनेग भारतिय भाषाओं में भी मेडिकल की बहतरिन पढ़ाई का विकल्प दे दिया गया है अपनी मात्रुबाचा में जब युवाज सिखेंगे तो अपने काम पर उनकी पकड़ भी बहतर होगी साथ्यों अपनी स्वात्त सुविधाओं को यूपी तेजी से सुधार सकता है ये यूपी के लोगों ने इस कोरोना काल में भी साबित किया है चार दिन पहले ही देश ने सो करोड वैक्सिन डोज का बड़ा लक्षा हासिल किया है और इसमें यूपी गाभी बहुत बड़ा यूगदान है मैं यूपी की समस्त जन्ता, कोरोना वारियर्स, सरकार, प्रशासन और इससे जुड़े सभी लोगों को बढ़ाई देता हूँ आज देश के पास सो करोड वैक्सिन डोज का सुरक्षा कवच है मावजूद इसके कोरोना से बचाओं के लिए यूपी अपने तयारियों में जुटाओं हुआ है यूपी के हर जिले में यूपी के हर जिले में कोरोना से निपटने के लिए बच्चों की केर यूनीट या तो बन चुकी है या तेजी से बन रही है कोवीड की जांच के लिए आजूपी के पास 60 से ज़्यादा लेप्स मुझूद है 500 से ज़्यादा नए उक्सिजन प्रांट भी पर भी तेजी से काम चल रहा है साथ्यों यही तो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयाश यही तो उसका रास्ता है जब सभी स्वस्त होंगे, जब सभी को अवसर मिलेंगे, तब जाकर सबका प्रयास देश के काम आएगा दिपावली और छठ का पर्व इस बार पुर्वाइंचल में आरोग्य क्यान नया विश्वास लेकर आया है ये विश्वास तेज विकास का आधार बने, इसी कामरा के साथ नए मेडिकल कॉलेज के लिए पूरे यूपी को फिर से बहुत बहुत बदाई और धन्यवाद देता हूँ आप भी इतनी बड़ी तादाद में हमें आसिरवाद देने के लिए इसलिए मैं विशेश रुप से आपका अभार व्यक्त करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद झाल